हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छी तरह अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। अभी हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं percentage and their applications class six Pearson IIT foundation से। उसमें Profit Loss and Discount एक लेक्चर में, फर्स्ट लेक्चर में हमने ऑलरेडी Percentages का जो इंट्रोडक्शन है, परसेंटेज का जो इंट्रोडक्शन है वो मैंने दे दिया है। अब इसमें हम लोग पढ़ेंगे Profit Loss and Discount। तो सीधे शुरू करते हैं। ये Percentages and their Applications के थ्योरी में अगर देखा जाए तो ये दूसरा लेक्चर होगा। मैं, मैंने बहुत सारे प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस भी दिए हैं, वो आप देख सकते हैं। ठीक है, शुरू करते हैं। तो Profit Loss and Discount, तो Profit और लॉस में हम लोग बात क्या करेंगे, जब भी हम कोई चीज़ ख़रीदते हैं, जिस दुकान से ख़रीदते हैं, वो दुकानदार, वो जो शॉपकीपर है, जो दुकानदार हैं, जो भी बेचते हैं, वो, वो जितने रुपए में चीज़ों को ख़रीदते हैं, जितने अमाउंट में चीज़ों को ख़रीदते हैं, उस चीज़ को, उस प्रोडक्ट को, वो उनके लिए कॉस्ट प्राइस है, और जितना में बेचते हैं वो उसका सेल प्राइस है। ठीक है, एक कॉस्ट प्राइस है और दूसरा क्या है हमारा, सेलिंग प्राइस है। तो बात यह है कि सबसे पहले हम बात करेंगे, है ना, कॉस्ट प्राइस की। किसकी बात करेंगे? Cost price. What is cost price, ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आप किताब से पढ़ लेंगे। जिस अमाउंट से, जिस रुपए, जितने जितने जितना वैल्यू होता है उस प्रोडक्ट का दुकानदार के लिए, जितने में वो ख़रीदते हैं, वो उनके लिए क्या हो गया, कॉस्ट प्राइस। और जितने में बेचेंगे वो क्या होगा हमारा, सेलिंग प्राइस। तो दूसरा होगा हमारा क्या, सेलिंग प्राइस। अब यहाँ पे एक और बात आती है ओवरहेड्स, जो आगे हम डिस्कस करेंगे कि कोई चीज़, कोई दुकानदार जब कोई चीज़ ख़रीदते हैं, है ना, तो ख़रीदने के बाद क्या होता है ना कि उसमें कुछ और ख़र्च आ जाता है। जैसे कि जहाँ पे वो ख़रीदे और जहाँ पे उनकी दुकान है वहाँ तक लाने में कुछ कॉस्ट आ जाता है, रिक्शा का भाड़ा आ जाता है, कुछ और भी आ, मान लेते हैं प्रोडक्ट में कुछ ख़राबी आ गई तो उसको ठीक करना होता है बेचने से पहले, तो वो सारे को हम ओवरहेड्स कहते हैं। तो कॉस्ट प्राइस में कभी-कभी एक्स्ट्रा ओवरहेड भी आ जाता है, मतलब एक्स्ट्रा जो खर्च होता है प्रोडक्ट में बेचने से पहले वो सारा कॉस्ट प्राइस के अंदर आ जाता है। ठीक है, एक बात आपको समझ आ गई। तो सेलिंग प्राइस को हम एसपी लिखते हैं। इसी में क्या आ जाता है, मैं यहाँ ब्रैकेट में लिख देता हूँ, इसी में ओवरहेड्स भी आ जाता है। ओवरहेड्स क्या है, मैंने आपको समझाया कि जो आपका, आपने जो प्रोडक्ट ख़रीदा वो कॉस्ट प्राइस तो है, लेकिन अगर कुछ एक्स्ट्रा खर्च हो गया तो कॉस्ट प्राइस के अंदर वो भी इंक्लूड हो जाएगा। मेरी बात समझ आ रही है? आई थिंक आपको समझ आ रही होगी बात। अब बताइए, एक बहुत ही सिंपल सी बात है कि जो सेलिंग प्राइस है और कॉस्ट प्राइस है, आप बताएं अगर सेलिंग प्राइस ज़्यादा है किससे, कॉस्ट प्राइस से, इसका क्या मतलब है कि आप जितने रुपए में ख़रीदे उससे ज़्यादा में बेच रहे हैं। दैट मीन्स ये इम्प्लाई कर रहा है कि आपको क्या हुआ, Profit हुआ।
ठीक है। और यहीं पे अगर हम बात करें कि कॉस्ट प्राइस ज़्यादा है, सेल प्राइस कम है, इसका यह मतलब है कि आप जितने में ख़रीदे उससे कम में बेचे, दैट मीन्स आपको लॉस हुआ। कभी-कभी हम लोग लॉस को कहते हैं निगेटिव Profit हुआ। निगेटिव Profit मतलब Profit अगर निगेटिव हो रहा है, Profit आप निकाले लेकिन निगेटिव में आया मतलब लॉस हुआ। उसी तरह लॉस आप निकाल रहे हैं, लॉस निगेटिव में हुआ मतलब Profit हुआ। मतलब यह है कि मैं जब बात करूं कि Profit निकालना है तो Profit कैसे निकलेगा? आपने जो बेचा और जितना मैं खरीदा उसका जो डिफरेंस है वही तो आपको Profit देगा ना। उसी तरह लॉस क्या होगा? लॉस होगा क्या होगा बताइए? Cost price minus sale price. अगर लॉस नहीं लिख के हम Profit ही लिखें तो पहले हम सेल प्राइस लिखेंगे, बाद में कॉस्ट प्राइस लिखेंगे, तो वो निगेटिव में आएगा। जैसे मैं एग्जांपल लूँ, आप कोई चीज़ ख़रीदे मान लेते हैं सौ रुपये में और आपने बेचा एक सौ दस रुपये में, तो आप बताइए Profit हुआ कि लॉस हुआ? बिल्कुल Profit हुआ। तो Profit कैसे निकालेंगे? Sale price minus cost price, तो कितना होगा? एक सौ दस माइनस एक सौ, तो दस रुपये का Profit हुआ आपको। लेकिन अगर लॉस निकालते हैं तो लॉस का फार्मूला क्या बताइए? Cost price minus sale price, तो ये होगा हंड्रेड माइनस हंड्रेड टेन, कितना आया? निगेटिव रुपीज़ टेन। तो लॉस निगेटिव मतलब Profit पॉजिटिव आया। उसी तरीके से अगर दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, यहाँ पे एक सौ दस नहीं होके हम नब्बे लेते, देखिए कितना लेते हैं यहाँ पे बच्चों, नाइन्टी लेते, तो क्या होता? Profit नहीं होके लॉस होता। तो Profit कितना आता? यहाँ पे हो जाता नाइन्टी, देखिए यहाँ पे हो जाता नाइन्टी और यहाँ क्या निगेटिव आता, और लॉस कितना आता? पॉजिटिव टेन आता। क्योंकि यहाँ लॉस हुआ तो लॉस अगर लॉस खुद ही एक निगेटिव टर्म है तो वहां पे पॉजिटिव ही आएगा। चूंकि लॉस में हम क्या इस्तेमाल करेंगे, सीपी पहले लेंगे, एसपी बाद में लेंगे। लॉस हुआ कितना रुपए का? दस रुपए का। अगर लॉस को हम Profit कहते हैं तो Profit निगेटिव में आएगा। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि Profit अगर लें और Profit पॉजिटिव आए मतलब Profit हुआ, Profit अगर लें और निगेटिव आए मतलब लॉस हुआ। उसी तरह लॉस लें, पॉजिटिव आए तो लॉस हुआ, निगेटिव आए तो Profit हुआ। आई थिंक आपको समझ आया होगा। जैसे Profit को हम लिख सकते हैं निगेटिव लॉस, निगेटिव में लॉस मतलब Profit, पॉजिटिव में Profit मतलब Profit, पॉजिटिव में लॉस मतलब लॉस, निगेटिव में Profit मतलब लॉस। आई थिंक आपको बात समझ आई होगी। जो भी हो, आप जितने में खरीदते हैं, है ना, दुकानदारी करने के लिए जो प्रोडक्ट आप खरीदते हैं वो कॉस्ट प्राइस है। अगर कुछ एक्स्ट्रा खर्च हो गया तो कॉस्ट प्राइस में वो भी आ जाएगा, और जितने में आप बेचते हैं वो सेलिंग प्राइस है। अगर सेलिंग प्राइस ज़्यादा है तो Profit होगा, कॉस्ट प्राइस ज़्यादा है तो लॉस होगा। और अगर दोनों बराबर ही हो गया, सेल प्राइस और कॉस्ट प्राइस बराबर हो गया, इसका मतलब क्या हो गया? नाइदर Profit नॉट लॉस। अब निकाल के भी देखेंगे तो वही हाल होगा, जीरो Profit होगा, जीरो लॉस होगा, चाहे सीपी माइनस एसपी करें या एसपी माइनस सीपी करें। तो ये आपके पास एक बात हो गई, ठीक है बच्चों।
आई थिंक आपको समझ आया होगा सारी बातें। तो सिंपली जितने रुपए में हम खरीदते हैं चीज़ों को वो क्या है, कॉस्ट प्राइस। एक्स्ट्रा अगर उसमें खर्च हो गया तो वो कॉस्ट प्राइस में इंक्लूड हो जाएगा। जितना में हम बेचेंगे वो सेलिंग प्राइस हो जाएगा, है ना। और सेलिंग प्राइस अगर ज़्यादा है तो Profit होगा, मतलब निगेटिव लॉस होगा। और अगर कॉस्ट प्राइस ज़्यादा है तो लॉस होगा, मतलब निगेटिव Profit होगा। और दोनों बराबर हो जाए तो क्या हो जाएगा बताइए, नाइदर Profit नॉर लॉस होगा, है ना। अब परसेंटेज की अगर हम बात करें, जैसे जब भी हम परसेंटेज लॉस ऐसे लिख दे रहे हैं हम, या परसेंटेज Profit की बात करें, तो परसेंटेज लॉस या परसेंटेज Profit, जब भी Profit या लॉस की बात करते हैं तो किसके बेस, किसके आधार पर करते हैं, कॉस्ट प्राइस के आधार पर। किसके आधार पर बच्चों, कॉस्ट प्राइस के आधार पर। जैसे हम बात करें कि मैं, मैंने एक पचास रुपये में कोई चीज़ खरीदी, है ना, और मैंने सौ रुपये में बेचा, इसका मतलब मेरा कितना फ़ायदा, पचास प्लस पचास सौ रुपये का, तो सौ हंड्रेड परसेंट हमारा Profit हुआ। मतलब पचास रुपये में हमने खरीदा था और कितना Profit किया, पचास रुपये का, तभी तो हंड्रेड हुआ। तो बात क्या है कि जितना आ, जितने में आपने खरीदा अगर उतने में अगर आप बेच दिए, मतलब उतना ज़्यादा Profit हुआ, तो Profit आपका कितना हुआ, उतना ही हुआ जितना का कॉस्ट प्राइस है। मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर आपका कॉस्ट प्राइस एक्स रुपया है और Profit भी एक्स है, तो सेल प्राइस कितना होगा, जितना में आपने खरीदा उसमें एक्स्ट्रा और एक्स, मतलब एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा, टू एक्स। मतलब आपका जितना कॉस्ट प्राइस है उतना रुपये का ही आपको फायदा हुआ, मतलब आप डबल लिए किससे, कस्टमर से। तो अगर मान लेते हैं कि कॉस्ट प्राइस जितना था उतना ही अगर Profit लिया आपने तो कितना, हंड्रेड परसेंट Profit हुआ। तो अगर एक रुपये लेते है ना, मतलब कॉस्ट प्राइस ये Profit है, ये Profit परसेंटेज है, कॉस्ट प्राइस के ही वैल्यू के बराबर अगर Profit है, ये हमने Profit लिया और ये Profit परसेंट, तो बात ये है कि Profit अगर कॉस्ट प्राइस के ही बराबर है तो हंड्रेड परसेंट Profit हुआ। तो एक रुपये में कितना हो जाएगा, hundred by C P. Profit कितना होता है, कुछ होगा, पी मान लेते हैं इसको, तो ये क्या होगा, hundred by C P into P, that is P by C P into hundred. इससे क्या आया, Profit परसेंटेज। तो Profit परसेंटेज का फॉर्मूला क्या हो गया, Profit by cost price into hundred. उसी तरह से अगर आपने एक्स रुपए में खरीदा और जीरो में बेचा, मतलब लॉस कितना हुआ, पूरे ही लॉस हो गया, हंड्रेड परसेंट लॉस हो गया। तो यहाँ पे अगर हम लॉस लिखें और यहाँ पे क्या लिखें, लॉस परसेंट, तो सीपी में पूरा सीपी चला गया तो हंड्रेड परसेंट लॉस हुआ। उससे ज़्यादा लॉस होने का मतलब आप और पैसे दे रहे हैं, ऐसा कौन करेगा, कस्टमर को प्रोडक्ट भी दे रहे हैं और पैसे भी दे रहे हैं। तो लॉस एल हुआ मान लेते हैं, तो कितना हो जाएगा, hundred by C P into L, that is ये हो गया हमारा लॉस परसेंट। तो लॉस परसेंट का फॉर्मूला हो गया loss by cost price into hundred.
तो आप अगर बहुत ज़्यादा नहीं समझ पाए तो आप याद रखें कि जब भी हम Profit परसेंटेज या cost percentage, I am sorry loss percentage निकालते हैं तो किसके बेस पे करते हैं? कॉस्ट प्राइस के बेस पे, सेलिंग प्राइस पे के बेस पे नहीं, कॉस्ट प्राइस के बेस पे। और फार्मूला क्या निकल के आता है, अगर लॉस परसेंटेज का बोलें तो loss by cost price into hundred और Profit परसेंटेज का Profit by cost price into hundred. अगर याद भी हो जाए फार्मूला तो ज़्यादा ख़राब बात अभी नहीं होगी, आप क्लास सिक्स में, you need not to worry, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग मार्केट में जो आप चीज़ें खरीदने जाते हैं तो हमें क्या पता कि दुकानदार कितने रुपए में ख़रीदा है, वो दुकानदार वाली बात हो गई। अभी हम बात करेंगे हम जो ख़रीदते हैं वो जो लिखा हुआ रहता है that is called marked price, है ना। जो मार्क्ड प्राइस है उसमें हमें कभी-कभी देखने को मिलता है कि अगर मान लेते हैं दुकानदार चाहता है कि ये सामान जल्दी हटाना है तो वो डिस्काउंट दे देता है। तो हमें क्या पता होता है कस्टमर को, हम तो कस्टमर हैं, हम तो कुछ बेच नहीं रहे हैं अभी, है ना। तो मार्केट प्राइस, मार्क्ड प्राइस बोले या मार्केट प्राइस ही लिखा हुआ है, डिस्काउंट। तो यहाँ पे डिस्काउंट की अगर हम बात करें, डिस्काउंट, डिस्काउंट किस में होता है? कॉस्ट प्राइस में तो नहीं होगा, कॉस्ट प्राइस का हमें क्या पता, ये कस्टमर की अब बात हो रही है। तो इसमें डिस्काउंट की जब हम बात करेंगे, डिस्काउंट किसके बराबर होगा, तो डिस्काउंट मार्क्ड प्राइस में होगा। किसमें होगा? मार्क्ड प्राइस में, ठीक है। तो बताइए डिस्काउंट कितना, मार्क्ड प्राइस, जो मार्क्ड प्राइस है, है ना, उससे कितना हटा देना, जितना मैं वो बेचा, माइनस क्या होगा, सेल प्राइस। तो एमपी माइनस एसपी लिख सकते हैं, सेलिंग प्राइस। मतलब ये है कि आप किसी दुकान में गए जैकेट खरीदने के लिए, नाइनटीन हंड्रेड का जैकेट है ना, और इसमें हम मान लेते हैं वो बेच रहा, बेच रहे हैं वो पंद्रह सौ रुपये में, तो बताइए तो कितना का डिस्काउंट हुआ, चार सौ रुपये का डिस्काउंट दिया ना। तो ये मार्क्ड प्राइस है जो लिखा हुआ है मार्केट प्राइस, और ये हमारा सेलिंग प्राइस है। मार्केट प्राइस भी बोलते हैं, मार्क्ड प्राइस भी बोलते हैं, क्योंकि मार्क वहाँ पे किया हुआ है कि इतना रुपया दाम है, लेकिन हम अब आपको इस सीजन में चार सौ रुपये का डिस्काउंट देंगे। परसेंटेज में भी निकाल सकते हैं चीज़ों को, समझ गए। अब डिस्काउंट परसेंटेज किसमें निकलेगा, मार्क्ड प्राइस में निकलेगा, क्योंकि इसका बेस कौन है, मार्क्ड प्राइस या मार्केट प्राइस जो बोले, समझ गए। तो डिस्काउंट कैसे निकलता है, जितना लिखा हुआ है और जितना मैं बेचता है, दोनों का डिफरेंस, मार्क्ड प्राइस और मार्केट प्राइस और SP that is selling price का डिफरेंस क्या देता है, डिस्काउंट। अब डिस्काउंट परसेंटेज अगर निकालना है, उसी तरह से अगर एमपी में पूरा ही डिस्काउंट हो गया, ये हमारा डिस्काउंट है, इधर डिस्काउंट परसेंटेज है, पूरा डिस्काउंट कर दिया, मतलब जितना रुपया लिखा हुआ सारा हटा दिया, तो पूरा हंड्रेड परसेंट डिस्काउंट होगा, कोई तो ऐसा नहीं करेगा। तो एक रुपया डिस्काउंट करने से क्या होगा, हंड्रेड बाई एमपी। डिस्काउंट कितना किया, मान लेते डी किया, तो क्या होगा, hundred by M P into D. तो अगर डिस्काउंट परसेंटेज का फार्मूला निकालें तो ऊपर होगा डिस्काउंट, नीचे होगा मार्क्ड प्राइस इंटू हंड्रेड। तो आप एक बात याद रख सकते हैं, जो चीज़ का हम परसेंटेज निकालते हैं वो डिवाइडेड बाई जिसके बेस, जिसके आधार पर हम क्या करते हैं परसेंटेज निकालते हैं, वो नीचे होगा इंटू हंड्रेड। जैसे हम बात करें लॉस परसेंटेज की, तो लॉस सबसे पहले लिखेंगे, बट किसके आधार पर, कॉस्ट प्राइस के आधार पर इंटू हंड्रेड। Profit परसेंटेज की बात करें तो Profit किसके आधार पर, कॉस्ट प्राइस के आधार पर इंटू हंड्रेड। डिस्काउंट परसेंटेज तो पहले क्या होगा, डिस्काउंट, नीचे किसके आधार पर, मार्क्ड प्राइस के आधार पर इंटू हंड्रेड। इसी तरह से हम लोग परसेंटेज निकालते हैं।
ओके बच्चों, जैसे आपका मार्क्स का परसेंटेज है ना, आप मार्क्स का कितना परसेंटेज आया, तो आपका टोटल मार्क्स आया कितना बटे टोटल मार्क्स जो आपका बेस है इंटू हंड्रेड हो गया, इससे आपका परसेंटेज निकल जाएगा। तो परसेंटेज निकालने का ये तरीका समझ जाए या इसके लॉजिक को समझे जो मैंने यूनिटरी मेथड से समझाने की कोशिश की। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप समझ पाए। जो प्रॉब्लम्स हैं आपके, अ, बुक में वो डिस्कस करेंगे तो आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। ओके बच्चों, keep patience, you will get the things after solving the problems. Okay चलिए शुरू करें। 6.10 क्या कह रहा है मेरे प्यारे बच्चों, ये कह रहा है the cost price of an article, कोई चीज़ है उसका कॉस्ट है कितना, 450 रुपये, कोई ओवरहेड नहीं लिखा हुआ, मतलब सब कुछ इंक्लूडेड यहाँ पे कह रहा है। It is sold for 495, तो सेलिंग प्राइस हो गया 495। ऑब्वियसली दिख रहा है कि ज़्यादा रुपए में बेचा है, मतलब Profit हुआ होगा, तो Profit परसेंटेज मांगा है। तो Profit कैसे निकलता है, sale price minus cost price. कितना रुपया ज़्यादा है खुद दिख रहा है 45 रुपये, तो चार सौ पंचानवे माइनस चार सौ पचास, पाँच कितना पैंतालीस रुपये का Profit हुआ। Profit परसेंटेज निकालना है तो सिंपली क्या करेंगे, Profit बेस क्या है हमारा, cost price into hundred. Profit कितना है हमारा 45 और कॉस्ट प्राइस कितना है 450 गुना सौ, दो जीरो एक जीरो कैंसिल, फोर्टी फाइव कितना कितना आया 10, तो 10% का Profit हुआ, मतलब 100 रुपये में 10 रुपये का Profit हुआ। तो 200 में 20 का, 300 में 30 का, 400 में 40 का, 450 में 45 का। देखिए ये एब्सोल्यूट वैल्यू है और ये परसेंटेज में। 600। Book is sold at a profit of 20%, तो Profit कितना गिवन है 20%, या Profit परसेंट 20 लिख देते हैं। Profit परसेंट कितना है 20 है, पी स्टैंड फॉर Profit, तो Profit परसेंटेज 20 है। If cost price is rupees 20, cost price rupees 20, sale price मांगा है, ठीक है। तो मैं अगर Profit परसेंटेज की बात करूं तो Profit परसेंटेज 20 है। Profit परसेंटेज का फॉर्मूला क्या होता है, Profit by cost price into 100। तो Profit है कितना नहीं पता, Profit परसेंटेज कितना है हमारा, ये हो गया हमारा 20, और Profit बाई कॉस्ट प्राइस, तो Profit बाई कॉस्ट प्राइस कितना 20 इंटू, जहाँ जहाँ जो लिखना है मैंने पुट कर दिया simply, you need not to worry, काफ़ी ईजी है। 21 से 20, 25 से 100, तो ये 5 मल्टीप्लाइड है, इधर क्या हो जाएगा divide is equal to P, या यूँ समझिए 5 को कितना से मल्टीप्लाई करने से 20 आएगा, 5 4 से 20, तो पी फोर आना चाहिए। तो Profit कितना आया 4 रुपये, तो 4 रुपये का Profit हुआ। सेलिंग प्राइस मांगा है, सेलिंग प्राइस कितना, Profit अगर हमको 4 रुपये कमाना है, हमने खरीदा है 20 रुपये में, तो कितना में बेचना पड़ेगा 24 रुपये में। तो अलग से फार्मूला याद रखने की ज़रूरत नहीं है। सेल प्राइस सीधे आप कैसे कॉस्ट प्राइस में एक्स्ट्रा क्या Profit, जितना रुपये में आपने खरीदा आपको Profit कितना रुपये चाहिए उसमें जोड़ना पड़ेगा ना, तो कितना हो जाएगा 20 plus four twenty four. तो अलग से फार्मूला याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आपको समझना है। सेल प्राइस, सेलिंग प्राइस क्या होता है, जितना भी हमने खरीदा हमको कितना Profit चाहिए उसमें एक्स्ट्रा मिला देना है। तो यहाँ से हमने सेल प्राइस, सेलिंग प्राइस जान लिया। डन। चलिए, उम्मीद है कि आप समझ पा रहे हैं। अगर आप समझ पा रहे हैं तो please write in the comment section के सर मैं समझ पा रहा हूँ, या कोई अपने पेरेंट्स के निगरानी में देख रहे हैं तो पेरेंट्स को भी मैं कह रहा हूँ कि प्लीज़ आपको बात अगर समझ आ रही है तो अपने बच्चे को बताएँ कि कैसे कमेंट किया जाता है। चलिए 6.12 में आते हैं। A shopkeeper sold an article for rupees 280। Article मतलब कोई चीज़ यहाँ पे, तो सेलिंग प्राइस रुपीज़ 280 है बच्चों। Its cost price is 300, rupees 300। कम में बेचा है तो ऑब्वियसली लॉस हुआ है। Then find its loss percentage, तो लॉस परसेंटेज मांगा है। तो सबसे पहले हम लॉस निकाल लेते हैं। लॉस कैसे निकलेगा? Cost price minus sale price, 300 minus 280, तो 20 रुपये का लॉस हुआ। तो लॉस परसेंटेज निकलेगा कैसे? Loss by cost price into hundred. Loss कितना? 20, कॉस्ट प्राइस कितना? 300 इंटू हंड्रेड, दो जीरो दो जीरो कैंसिल, तो twenty by three that is तीन छः के अठारह, six whole number two by three percent, छः और सात परसेंट के बीच में, तो छः परसेंट से ज़्यादा उनको क्या हुआ? लॉस हो गया। अब अच्छा है कि हंड्रेड परसेंट लॉस हो, उससे अच्छा कि बेच ही दे, शायद उनको उसकी ज़रूरत थी नहीं और ख़राब हो जाता चीज़, पता नहीं क्या है, मैं उसकी गहराई में नहीं जा रहा हूँ। Next thirteen number, the cost price of an article is rupees five hundred. तो cost price is rupees five hundred, the article is marked as, तो मार्क्ड प्राइस कितना है? रुपीज़ सात सौ, और ये कॉस्ट प्राइस सात सौ है। If the shopkeeper sold it at a discount of thirty percent, discount percent कितना है बच्चों? Thirty, then find Profit और लॉस परसेंटेज। तो Profit परसेंटेज या जो भी आएगा वो निकालना है। तो अगर हमको Profit निकालना है तो यहाँ पे बताइए डिस्काउंट परसेंटेज थर्टी है, तो पहले कितना में बेचा है, तो मार्क्ड प्राइस से कितना तीस परसेंट घटाया है, तीस थर्टी परसेंट लेस में बेचा है, मतलब जो हमारे पास सेलिंग प्राइस है वो क्या होगा, मार्केट प्राइस से तीस परसेंट कम कर दिया है मार्क इसमें, thirty percent of marked price, मतलब जितना लिखा हुआ है उस मार्क्ड प्राइस में तीस परसेंट लेस किया है, यही तो डिस्काउंट है हमारा, मार्क्ड प्राइस माइनस डिस्काउंट। तो डिस्काउंट कितना मार्क्ड प्राइस के सात सौ, सात सौ में तीस परसेंट निकालते हैं, तीस बटे सौ गुना सात सौ, दो जीरो दो कैंसिल, सात तीन इक्कीस, दैट इज सात सौ माइनस दो सौ दस, जीरो दस में एक गया नौ, छः में फोर नाइन्टी, तो कितना कॉस्ट प्राइस पाँच सौ रुपये और सेलिंग प्राइस चार सौ नब्बे रुपये, दैट मीन्स लॉस हुआ, सिंपल। अगर लॉस हुआ, क्यों लॉस हुआ आप खुद बताइए, सीपी ज़्यादा है एसपी कम है, तो क्या होगा बताइए, पाँच सौ माइनस चार सौ दस रुपये का लॉस हुआ, फाइव हंड्रेड माइनस चार सौ नब्बे कितना, दस रुपये का लॉस हुआ। तो लॉस परसेंटेज क्या होगा, loss by cost price into hundred. Loss कितना है हमारा दस और कॉस्ट प्राइस कितना पाँच सौ, दिखाई नहीं पड़ रहा, मैं बोल रहा हूँ सुनना ठीक से, कैंसिल हो गया, दैट इज दो परसेंट का लॉस हुआ। बिल्कुल सही है, कितना लॉस हुआ, दो परसेंट का। आई थिंक आपको समझ आया होगा, अगर नहीं समझ आया तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में बच्चों, थैंक यू वेरी मच।